Hello guys, welcome to my channel and आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं Last twilight के एपिसोड 8 में क्या होने वाला है उसके बारे में। तो मैं आपको यह पहले ही बता देती हूँ कि यह एपिसोड डे और मॉक के प्यार भरे मोमेंट से भरा होने वाला है, क्योंकि पिछले एपिसोड में हमने देखा था मॉक फाइनली डे को अपने बॉयफ्रेंड बनने का प्रपोजल दे दिया था और डे अपने दिल में मॉक के लिए फीलिंग्स है ये समझने के बाद मॉक के बॉयफ्रेंड बनने के प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लिया था। तो दोनों को ये थोड़े से खुशी के पल नसीब हुए ही थे कि हमें एक और बुरा सीन भी दिखाया जाता है, जहाँ पर हम देखते हैं डे को पैनिक करते हुए, क्योंकि मॉक के बहुत करीब होते हुए भी डे उसको देख नहीं पा रहा था, क्योंकि डे के आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा था। तो डे की इस हालत में मॉक उसको बहुत ही अच्छे से और प्यार से संभाल लेता है। तो इस एपिसोड के शुरुआत में ही हम देखते हैं डे की मॉम और मॉक डे को डॉक्टर के पास लेकर जाते हैं उसकी आंखों की ट्रीटमेंट करवाने के लिए, जहां पर डॉक्टर डे के चेकअप करने के बाद उन्हें ये बताते हैं कि डे की आंखों की हालत पहले से और ज़्यादा खराब हो चुका है, इस वजह से डे की आंखों की रोशनी भी कम होता जा रहा है। तो डॉक्टर की ये बात सुनकर डे और उसकी मॉम को बहुत ही बुरा फील होता है। इधर मॉक तो ये सब सुनने के बाद रोने लगता है, क्योंकि ये सब बात सुनकर डे को कितना तकलीफ होगा ये मॉक बहुत ही अच्छे से जानता है। पर वो डे के सामने अपनी सैडनेस को छुपा लेता है और डे को सब काम करने में इनकरेज करता है, क्योंकि मॉक बहुत ही अच्छे से जानता है कि अगर वो डे के सामने कमज़ोर हो जाएगा तो डे और भी ज़्यादा टूट जाएगा। तो देखते ही देखते उनकी वेडिंग का वक्त भी आ ही जाता है, जहाँ पर डे के साथ मॉक भी इनवाइटेड था। पर डे इसमें जाना जो चाहता था, पर जबकि उसकी आंखों की हालत और भी खराब हो चुका था तो वो अकेले जाने में अनकंफर्टेबल हो रहा था। पर जबकि यह वेडिंग सोनकला में होने वाला था तो डे वहाँ पर जाना चाहता था। तो मॉक डे के दिल की बात समझ जाता है और डे से पूछता है कि क्या वो सोनकला जाना चाहता है या नहीं। तो मॉक की बात सुनकर डे कहता है कि वो जाना चाहता है, जिस वजह से मॉक डे को अपने साथ सोनकला लेकर जाता है, जहाँ पर जाकर और समुंदर की खुली हवा में सांस लेकर डे को बहुत ही अच्छा लगता है। और वो मॉक से कहता है कि चाहे मैं ये सब देख पाऊँ या ना पाऊँ, पर चीज़ें बिल्कुल वैसे का वैसा ही रहेगा, क्योंकि आसमान हमेशा आसमान ही रहेगा और समुंदर आखिरकार समुंदर ही रहेगा, कुछ भी चेंज नहीं होगा, इसलिए मुझे सब कुछ अच्छे से एंजॉय करना चाहिए। तो यहाँ पर नोवेल के मुताबिक हमें मॉक और डे का प्यार भरा आउटिंग देखने को मिल सकता है, क्योंकि मॉक डे को जहाँ पर घुमाने लेकर आया है वहाँ पर वह लोग उनकी शादी भी अटेंड करते हैं और हम यहाँ पर मॉक और डे का कपल डांस भी देखते हैं शादी में, जो कि बहुत ही ज़्यादा रोमांटिक वाइब से भरा होता है। फिर हम मॉक और डे को समुद्र के पानी में एक दूसरे के साथ खेलते हुए और एंजॉय करते हुए देखते हैं, जिससे मॉक और डे बहुत ही ज़्यादा खुश थे और दोनों को तो जैसे एक नया ज़िंदगी मिल चुका है।
फिर मॉक और डे समुद्र किनारे बीच पर लेट जाते हैं आसमान की तरफ अपना फेस करके, और दोनों एक दूसरे से अपने दिल की बात कर रहे थे। जहाँ पर डे मॉक से कहता है, मुझे अभी समझ में आया है कि कुछ चीज़ें देखने के लिए हमें आंखों की ज़रूरत नहीं होता, हम उनको वैसे भी देख सकते हैं, और कुछ चीज़ें ऐसे भी होते हैं जिनको सिर्फ दिल से महसूस किया जाता है। तो डे शायद यहाँ पर अपने और मॉक के बीच के प्यार के बारे में बात कर रहा है, जो कि दिन बे दिन और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता जा रहा है। तो डे की इन सभी बातों को मॉक सपोर्ट करता है और डे से कहता है कि डे जो भी बोल रहा है और जो भी सोच रहा है वो बिल्कुल सही सोच रहा है, और मॉक हमेशा डे के साथ है, चाहे कुछ भी हो जाए। तो मॉक की ये सब बात सुनकर डे बहुत ही खुश हो जाता है और मॉक के फेस को अपने दोनों हाथों से पकड़कर उसके होठों पर एक डीप किस करता है। ओके गाइस, आज के spoiler में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।